श्री राम समर्थ सितंबर पच्चीस अखंड अनुस्तंदां जारी रखने के लिए क्या करना चाहिए भगवान ने हमें बुद्धी दी है और उसका प्रयोग करके हम काम करते हैं यानि भगवान ही हमारे द्वारा सभी कार्य करवाते हैं अतहां यदि हम अपना प्रते कर्म इस भाव से करे की सब उन्ही की प्रेदना से घतित हो रहा है तो हमारा भगवान के प्रती प्रेम धड़ होगा जो भी कुछ करना हो वो सब भगवान के लिए करे तो हमें पापुन्य की बाधा क्यों हो एक बार कबीर के यहां महमान आए घर में तो उन्हें धोजन कराने के लिए कुछ भी नहीं था और शास्त्र में ऐसा कहा गया है कि अतित्ही को भगवत सुरूप मानना चाहिए इसलिए कबीर ने उसके लिए पर्याप्त होगा इतने अनाज की चोरी की चोरी करना बुरा है पाप है फिर भी चोरी भगवान के लिए की अता उसे पाप नहीं लगा अन्ततहा कर्म हो जाने के बाद हम अवश्य भगवान का स्मरण करे और कर्म उसे अर्पन करे फलतहा धीरे धीरे अभिमान कम होकर भगवान के प्रती प्रेम ध्रड़ होगा एक बार ध्रड़ निष्टे करें कि हम भगवान के हैं समसार के नहीं हैं और इस निष्टे को पक्का करने के लिए निरंतर नामस्मन करें हम मनुश्य हैं यह भान जितना ध्रड़ होता है उतनी ही ध्रड़ता नामस्मन के बारे में फिर भी यह सदना कठिन है यदि यह नहीं सरता है तो उसके बाद जुतिय उपाए जो कुछ घट रहा है वह भगवत कुर्पा और प्रेना से घट रहा है ऐसी भावना अंतख करन में रखे और यदि वह भी नहीं सरता होगा तो वैखरी वानी से अखंद नामस्मन करे इस अन सरता बन रहा है हम देर से पूजा करते हैं मेले में भी जाते हैं लेकिन मन रहस्ती में रखते हैं सशुराल में आई बहू घर के सब लोगों के लिए श्रम करती है पती का काम शायद ही करती हो लेकिन अंतख करन में वह पती के लिए ही होती है वैसे ही रहस्ती में सब के लि प्रविष्टेशन निश्चित करके हम रेल गाली में बैठते हैं बीच में अनेक बाते होती हैं खड़ा रहना पड़ेगा कई तरह के लोग मिलते हैं लेकिन निर्धारित स्टेशन पर उतरने के बाद हम प्रसन्न होते हैं उस प्रसन्नता में हम पीछला सब भूल जाते हैं उसी तरह हमें भगवान की प्राप्ति करनी है यह निश्चित करने के बाद हमें अमसंधान में रहना चाहिए तब ग्रहस्थी की मत्व छनाइक होता है लेकिन पहले धे निश्चित कर लेना चाहिए भगवान का नाम भगवान की कुर्पा के लिए लेना चाहिए अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए नहीं नामस्मन ही हमें धे की सिद्धी करा देगा भगवान की तरह हमें भी ग्रहस्थी में रहकर उसके बाहर रहना चाहिए अपने देह की और साक्षी के समान देखना सीखे यदि वह नहीं सरता हो तो विस्तार में रहकर भी अमसंधान में रहे पढ़ा हुआ गुला जाएगा देखा हुआ गुला जाएगा जो कृती की होगी वह भी भुला जाएगी किन्तों अंतख करन में भगवान का जो अंसंधान जड़ हुआ है उसे भूलना नहीं चाहिए आज के मुख्य विचार कल्यूग में अवतार नहीं हैं लेकिन नामावतार जरूर हैं और वही सच्चा उद्धार करने वाला है सद्गुर्नात महराज की जय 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 रघुवीर समर्थ झाल झाल